आपके पार्टनर के बारे में क्या सोचने वाले हैं? आपके पार्टनर आपको लेकर क्या सोचेंगे? आए जानते हैं, आज की एनर्जी आपकी और आपके पार्टनर की किस तरहा की होगी? आपके पार्टनर की अनर्जी आज आपके पार्टनर आपके बारे में क्या सोचने वाले हैं? इस रिलेशन्शिप के बारे में का थौट प्रसेस किस तरहा का होगा आए जानते हैं? तो पहला काड है देवोल्ट कॉस्मोस का काड है, तौ जैसे की फुल मून अभी गया है, तो एनर्जी के अंदर परिवर्तन आना तो लाजमी है, इस चीज को आप अवोईड नहीं कर सकते हैं? वक्त का परिवर्तन आज की energies में नजर आ रहा है आज आपके partner का thought process बिलकुल ही reversed है आज आपके partner बहुत ही ज़्यादा in decision की energies में नजर आ रहे है कुछ उलजे उलजे से हैं आपके partner उन्हें समझ नहीं आ रहा है कि उन्हें कौन सी direction में move करना चाहिए जिस भी direction में वो move करने की कोशिश करते हैं एक backward force उन्हें पीछे की और खीच रही है आज आपके partner आज इस relationship को लेकर बिलकुल भी clear नहीं है उन्हें इस relationship में किस तरह से आगे बढ़ना है इस चीज़ के बारे में उन्हें कुछ समझ नहीं आने वाला है आज आपके partner बहुत ही ज़ादा pain experience करने वाले हैं आपके partner की आज realizing energies ज़ादा नजर आ रही है आपके partner को आज ये महसूस होगा कि आपको दुख देने का यही सिला मिला है उन्हें की उनकी life के अंदर भी इतना ज़दा दुख है वो इतना ज़दा pain की energies में है वो इतना ज़दा अपनी life के अंदर सफर कर रहे हैं ठीक है आज आपके partner बहुती painful energies में मुझे नजर आ रहे है और जो भी karmic situation है आपके relationship में वो आपके partner की energies पर हावी होती हुई नजर आ रही है और ये karmic situation आपके partner की energies को आज नई direction में channelize कर रही है नई direction में आपके partner move करने की कोशिश करेंगे और ये जो direction है ये आपके लिए positive नहीं है ये direction आपके partner को आपके बास लेकर नहीं आ रही है इस बात का आपको ध्यान रखने की जरूरत है आप अगर ये सोचे कि directional change आपकी तरफ हो रहा है ऐसा नहीं है बलकि आपके partner एक ऐसी direction में बढ़ रहे है जहां पर उनकी life के अंदर illusion जादा पैदा हो जाएगा जहां पर confusion जादा पैदा हो जाएगी इस direction में आज आपके partner बढ़ते हुए नजर आ रहे है मुझे नहीं ऐसा लग रहा है कि वो आज इस relationship के बारे में कुछ भी positive सोचने वाले है आज बहुत ही hanged energies में आपके partner मुझे यहां पर नजर आ रहे है देखिए यह energies जो है यह ups and downs आपके relationship में क्यों होते रहते हैं इसके बारे में मैं detailed video में बताती हूँ और वो जो detailed video है वो इसी channel पर रात को साड़े नौबचे आती है तो आप प्लीज उस video को ज़रूर देखा कीजिए और इन energies से अपने partner को बचाने के लिए आप प्लीज comment section में cut ठेक है cut negative energy इस तरहां से आप comment करेंगे जिससे की आपके partner इस energies से बच पाए ओके so आईए जानते हैं आपकी आज की energies किस तरहां की रहने वादी है आज आप कौन सी energies में होंगे आए जानते हैं आपकी energies आज किस तरहां की होंगी आए देखते हैं तो पहला card यहाँ पर justice का card है और देखते हैं then is page of emotions का card है the next is the hierophant का card है the next card is ace of emotions का card है the next card is ace of inspiration का card है आज आपको यह महसूस होगा कि आपके partner ने आपके साथ बहुत ही जादा injustice किया है और यह injustice आपके साथ हुआ है इसके बारे में आप ईश्वर से बहुत सारे सवाल करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं आप बहुत सारी चीज़ें इश्वर से पूछने वाले हैं कि आप ही किसाथ ऐसा क्यूं हुआ आपके प्यार में क्या कमी रहे गई थी ठीक है और आप आज expect करेंगे कि आपके पार्टनर आपको सामने से अपने दिल की बात बताएं आपके emotions आज आपको बहुत साथा परिशान करते हुए नज़र आ रहे हैं फुल मून का effect है इस फुल मून की वजह से आपको अपने emotions को control करना बहुत ही साथा difficult लगेगा आज ये भी नज़र आ रहा है कि आप उन emotions के बारे में बहुत ज़ादा सोचने वाले हैं जहां पर आपके पार्टनर ने आपको hurt किया है जिन emotions की आपके पार्टनर ने कदर नहीं की उन emotions के बारे में आज आप बहुत ज़दा सोचते हुए मुझे नजर आ रहे हैं आपके emotions इतने high होंगे कि आप किसी से advice लेने के लिए मुझे कहीं जाते हुए नजर आ रहे हैं या phone पर किसी की advice लेंगे आप और वो person आपको सही guidance देगा जो भी वो person आपको आपके relationship के लिए guidance दे प्लीज उस guidance को ज़रूर follow कीचेगा second thing आप आज अपने emotions के चलते हैं अपने partner को call या message करने वाले हैं आपको सामने से उस तरह का response नहीं आएगा आपके partner से आपको उस तरह के जवाब नहीं मिलेंगे जिस तरह का जवाब आप expect कर रहे हैं तो आपके expectations को आपके partner यहाँ पर मुझे तोड़ते हुए नजर आ रहे हैं आप एक जगह पर बहुत ज़दा emotional होंगे और वहीं पर आपके partner को उन emotions की कदर भी नहीं होगी इस तरह की energies हैं यहाँ पर यहाँ पर गलती ना आपकी है ना आपके partner की है यहाँ पर यह full moon का effect है जिसकी वजह से आप अपने आपको बहुत ही ज़दा painful energies में आज मैसूस करने वाले हैं देखें आप बहुत ज़दा समझदार हैं आप यह चीज को समझ लेजेगी यह full moon effect है इस effect को आप अपने आप से भी control कर सकते हैं जिस person से आज advice लेंगे प्लीज उस person की बात को ज़रूर सुन लीजेगा call या message करके अपने partner को आपको कुछ भी हासल नहीं होने वाला है